और आई से बीच इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है मालदीव से मिल रही है प्रधान मंत्री नरिंद्र मूदी के खिलाफ अब पांजनक टिपड़ी करने के बाद मालदीव चारो ओर से घिरा हुआ है और अब मालदीव में सियासी भूचाल राश्टपती मुझ्जो क खिलाफ अवश्वास प्रिस्ताव लाने की तैयारी वहीं टूरिज्म असोशेशन ने भी इसकी आलोचना की है प्यम के खिलाफ जुकरी शब्दों का इस्तमाल किया गया जब भी संकट आया है भारत ने हमेशा मालदीव की मदद की है अब भारत से माफी मांगे मालदीव स सकता है क्योंकि आपको बदा दे कि मालदीव का विपक्ष भारत के साथ इस्तों में खटास लाने के लिए वहां की सरकार को ही दोशी ठहरा रहा है और रास्टपती मुझ्जु के खिलाफ अविश्वास प्रिस्ताव लाने की तैयारी चल रही है बड़ी खबर है इस वक्त चाहिए मालदीव को तो अभी रास्टपती मुझ्जु के खिलाफ वहां पर अविश्वास प्रिस्ताव लाने की तैयारी चल रही है मालदीव के रास्टपती मुझ्जु को हटाने की पहल वहां के संसदिय अल्पसंख्यक नेताओं ने किया है उन्होंने मालदीव के नेत बार्टी के शीष नेताओं से पूछा है क्या वो राश्पती मुजदू के खिलाफ अविश्वास प्रिस्ताव लाने के लिए तैयार है। निंदा करते हैं। बार्ट से माफी मांगनी चाहिए। तो ये बड़ा अपडेट इस वक्त का मालदीव पर भारी बड़ता नजर आ रहा है। भारत के साथ जिस तरह के मालदीव के मंद्रियों ने बयान दिये हैं। उसके बाद भारत की तरफ से लगातार प्रतिक्रियां दी जा रही हैं। यानि कि इस पर कड़ा जवाब दिया जा रहा है और अब खुद मालदीव में। विपक्ष ने भी मालदीव सरकार से अपिल की हैं कि वो भारत सरकार से माफी मांगे। तो राश्टपती मुल्जु के खिलाफ अविश्वास प्रिस्ताव लाने की तैयारी हैं। मालदीव में ये बड़ा सियासी भूचाल इस वक्त की बड़ी खबर। उड़ा बड़ा इस वक्त की बड़ा इस वक्त की बड़ा हैं।